कि दौनों आज के लेक्षर में हम क्रास टेंद का चैप्ल लंबर त्री को श्टार्ट करेंगी ठीके है भचो आज के इस लेक्षर के अंदर हम क्रास टेंद का जो एक्ससाइज है चैप्ल लंबर एट है Trigone में तो और क्लास 10 का मुश्टिंपोंटेंट और 11 में आपको मिलेगा 11,12 आपको मिलेगा है केमेश्टिफी फिजिक्स में हर एक स्टेप में यह वाले जो दिय वाले हैं ही त्रिकोंमें धिक hebat होते हैं साइन शिटा कॉस्ट ठीटा यह तुम्हें फिजिक्स और मैत में ज्याद दिखनेों को मिलेगा ठीक है तो तो अब आज के लेक्चर में हमें इस वाले चेप्टर के बारे में बात करनी से इसक्षे अंदर जतने बी एंदि एक्जामपल्स है जितने भी अदारन है 8.1 के वो सारे में आपको समझाऊंगा और जितना भी इसका basic 8.1 का वो सब आज में आपको इस वाले lecture के अंदर समझाऊंगा ठीक है जितने भी इसके basic concept है वो सब बताऊंगा तो देखें याँ पर ध्यान से सबसे पहले आपको क्या करना है देखें जान से सबसे पहले चप्टर का जो नेम है वो क्या है तिरकोन मिती चप्टर का नेम क्या है तिरकोन मिती ठीक है इंगलीज में इसको क्या परियोग हम कहां पर करते हैं और क्यों करते हैं तिरकोन मिती जो एक राइट एंगल ट्राइंगल होता है ना समकोन तिरबूज होता है उसके जो कोनों और बुझाओं के मद्य जो अध्यन किया जाता है किसी भी बिल्डिंग में अगर किसी भी बिल्डिंग की अगर हाइट ना पनी हो अगर किसी भी पेड़ की हाइट अगर ना पनी हो तो वहां पर हम इसका यूज करते हैं तिरकोन मिती का हम बेसिकली वहां पर यूज करते हैं अपर फ्वाज चेप्टर में क्या करना है एक लाइट एंगल ट्राइंगल हमारे पास होगा सम्कोंट थी इस बता दूंट हरे स्मकोंट थो बने गा नाम क्या है राइट एंगल ट्राइंगल ठीक है और विश्यशक्र बच्चों मैं आपको दोनों लेंग्वेज में प्डाऊंगा हिंदी और इंग कि दोनों में कि देखिए इसका नाम रख दे मैंने ए बी सी यहां पर यह एंगल का सिम्बल होता। है यह वाला इस गए इसकर वाला हिंदी वाले बते क्रण और इंग्रिश वाले हाइपो टे ऍटीनिस हाइपो ये विद्ट के सात्व में जुडियो है जो साइड है जो side include है जुड़ी भी है इसको बोलेंगे आधार इस side का नाम किया आधार ठीक है क्या नाम है इसका आधार और हिंदी वाले क्या बोलेंगे आधार और इंग्लिस वाले क्या बोलेंगे base क्या बोलेंगे base बोलेंगे ठीक है अब देखिए जहां पर आप angle लोगी इस वाले chapter मे केवल यह समझना है आपको कि जहां पर हम एंगल लेंगे जश्ट देखे मैंने इस राइट एंगल ट्राइंगल में एंगल ठीटे लिया है तो ठीटा के सामने वाले जो साइड है वो क्या होगी प्रपेंडिकूलर लंब ठीक है एंगल जहां पर भी होगा देखे यदि अगर एंगल ठीटे में ले रहा हूं तो ठीटा के सामने वाली इस ठीटा के जश्ट इस ठीटा के जश्ट सामने वाली जो साइड है इस ठीटा एंगल के मतलब जश्ट सामने वाली जो साइड है उसको परपेंडिकूलर बोलते इंगिस वाले और हिंदी वाले क्या बोलेंगे ल प्रपेंडिक कूलर ठीक है अब देखें ध्यान से सबसे पहले आपको क्या मालूम होना चाहिए आपको राइट एंगल ट्राइंगल की जो तीनों साइड से उनके नेम पता होने चाहिए कि जोंसम एंगल लेंगे उसके पास वाला आधार होगा बेस होगा नैंटी के सामने वाला हाइपोटेनिस होगा करन बोलेंगे और ठीटे के सामने वाला एंगल क्या होगा लंब परपेंडिकूलर ठीक है चलो अब त्रिकोन मिती क्या होता देखो पहले याँ पर चेप्टर का नाम है त्रिकोन मिती त्रिकोन मिती चेप्टर का जो नाम है वो है ठीक है इसका मिलें पहले समझ छो आप है त्री मतलब क्या होता है देखी रिकोन मतलब कि मतलब मापना मतलब मापना इंगिस वाले क्या बोलेंगे 3 कि एंगल कि मेजर थीफिशंे चाता त्याफर चलो कि कि यह जो निया करें त्रीओ है उप्सा की होता है 3-ेंगल मिजर मतलब तीन वोजाओं को नाकना किसकी राइट हैंग ट्रयांगल की संवकूर हूँ आप इतना सीखने के बाद हम यहां पर लिखेए एक बात आपको यहां पर power दियान देंए लेए टर पर और कोई रैट हैंगल ट्रयांगल में पाइटा पाइज़न निकालनेका फॉर्मूला होता है उसको बोलती है पाइज़न परमी उसको नोट डीकर पाइता गुरस परीमे इंग्लिश वाले बच्चे क्या बोलते हैं इसको पाइता गुरस थ्योरम और शॉल्ट में इंग्लिश वाले क्या लिखते हैं इसको पी जी टी पाइता गोरश्थ्योरम और यह क्या होता देखी पहले 90 के सामने वाला हाइपोटेडिस यानि ह का स्कॉरर और ठीटा के सामने मतलब पास वाला यह वाली साइड इसको आधार यानि बेसबी का स्कॉर प्लस परपरेंडिकुलर खीटा के जश्ट सामने वाली साइड परपेंडिकूलर BC यानि Pi का स्कॉर्य ठीक है अब देखें हिंदी माध्यमवाले बच्चे इसको कैसे लिखेंगी हाइफोटेनिस का मतब कन कन का स्कुआर बेस मतब आधार का स्कुआर प्लसपरपेंडिकूर मतब लंब लंब का स्कुआर ऐसे थीक है और आपको ध्यान लकना है इस वाले salt में base को B बोलेंगे ठीक है क्या बोलेंगे base को B बोलेंगे करणों को H बोलेंगे salt में perpendicular को salt में क्या बोलेंगे P बोलेंगे और हिंदी वाले क्या बोलेंगे हिंदी वाले जो करणों को बोलेंगे K हिंदी वाले क्या बोलेंगे सोट में के फॉर कर और आदार को ऑ और fragrant को रोत Bhag Regent come downstairs लम्ब को क्या बोलेंगी ल तो यह इंपर हीिणी वालों के लिए और Ingen promised कि लिए मैंने लिग दी है इसको आपको डाइग्राम को आपको और इसको सवाल करने का प्रियास करना है और यह फर्मुला आपको याद होना चीए ठीक है क्योंकि प्रश्णावली इंट-वन में यह जो फर्मुला है वहर एक स्टेप में यूज होगा यह वाला फर्मुला ठीक है तो मुल रोप से द्यान रहें चलो अब इतना सीखने के बाद हम यहां पर तर्कॉन मिती की हम परिवासा लिखेंगे पहले क्या होती है तर्कॉन मिती जो फलन है । अनुपात है उसके हम परिवासा लिखेंगे समकोन त्रिबोज की गनित की वह साका यहां आप लिख सकते हैं गनित की वह साका वह ब्रांच मैतेमेटिक्स की जो ब्रांच है उसके बारे में पढ़ेंगे गनित गनित की वह साका जिसके अंतरगत समकोन त्रिबोज की जिसके अंतरगत समकोन त्रिबोज की बुजाओं एवं कोनों के मद्या सम्बंद का कोनों के मद्य सम्बंद का अद्द्यान चाहता है अद्द्यान किया जाता है अध्यन किया जाता है त्रिकोन मिती कहलाती है त्रिकोन त्रिकोन मिती त्रिकोन मिती कहलाती है ठीक है त्रिकोन मिती कहलाती है ठीक है बच्चो यह बात आपको पता होने चाहिए कि तिर्कोन मिति क्या होती है गनित की वह साका जिसके अंतर का समकून तिर्बूज की बुजाओं एवं कोनों की मद्य संबंद का अध्यन किया जाता है तिर्कोन मिति कहलाती है ठीक है तो बच्चो आपको यहां से इसको सही से नौट करना है यह चैप्टर एकदम में बेसिक से समझा रहा हूं टीप में ठीक है एकदम बेसिक से जिरो लेवल से यह चैप्टर स्टार्ट हो रहा है इसलिए जो भी अगर आपकी कहीं पर दिक्कत होगी तो आप प्रशन पूठ प में लिख्वा रहा हूं वह आपको सही से नौट करनी है अपनी फेर कॉपी के अंदर ठीक है चलो अब देखिया आगे मेरे सांस साथ आप वीडियो को पहुज करके इसको नौट करते रही ठीक है अब यहां पे हम हैडिंग गेरेंगे त्रिकोन मिती त्रिकोन मितिया बोल स यहां अनुपात इकनी स्में भी आपको सीखना पढ़ेगा क्या मोिते हैं ट्रिकनो मैट्रिक ट्रिगोन मैट्रिक ट्रिगोन मैट्रिक ए रेशिव रेशियू इस ठीक है रेशियू देखो बच्चो त्रिकोन मिती आपको यहाँ पर लिखना है त्रिकोन त्रिकोन मिती या अनुपात त्रिकोन मिती अनुपात मुख्यत है च्छे परकार की होती है च्छे परकार च्छे परकार की होती है चलो बहुत बढ़ी है सबसे फर्स्ट परकार आता है साइन इसको क्या बोलते है सेकन्ट लेकिन और में क्या बोलते है साइन की साथ में एंगल आपकुछ भी ले सकते हैं अन दूसरा रुटझ ठीटा आ दीसरा तीसरा टैन ठीटा और चौता पॉट ठीटा और पांच हुआ हुआ है सैक ठीटा और छटा उसके बाद शिक्स में क्या लेकिंगे कौसक ठीटा कौसक ठीटा तो बच्चों ये पांच इसको अनुपात बोल सकते हैं इसको आपको याद होना चीज़ डएक ठीटा यह आपको सिधा याद करना है कि तुर्कों मिती है उनुपात मुक्य अच्छे प्रकार का होता है और उनके नाम हम आपको एकदम याद होने चाहिए साइन अजडल कंएर कोस्केट सेह कुंछ चिता औरerves यहां पर गावल है । को बोलते देखी इसका सिमबर कैसे बनेता है ऐसे गोर्ण कने कि यजिस कर수 कर बीच मसे और इसको क्या बोलते है से सब्सक्राइबester Ale itu Da shredded और यह क्या करता है को डर्साता है ठीक यह परकार के कौन है स्काण सब्सक्राइब कौन को दिखाने के सिंबाल है थीटा बचो अमीद है आपने यहां तक इसको सही से नौट कर लिया होगा ठीक है अब इसके बाद ध्यान से देखिए आगे देखिए बच्छो इन छह परकार के तिरकोन में ते फरलों के फर्मूले क्या है फर्मूले सुत्र है ठीक है तो फर् बनाना पूदीगा यहां पर राइट यह वाला ठीक है चलो गूं कि एयंगल ठीट मान लें मैंने क्या है यह मेरे पास steps रिकान दिखाँनगा में ठीक है और हिंडी वालों के लिए इसको बोले आधार इसको क्या बोलते है आधार इसदें हेन्डी वालों के के लिए में इसको असी दर्समाँगा और इंग्ismoval के लिए बीसे और इसको बोलते हैं हेलिग सबस्का俺 describe प्रिजेंट करते हैं capital S से और हिंदी वाले इसको कन बोलते हैं तो हिंदी वालों के लिए मैं यहां पर के लिखूंगा की के फॉर कर और ठीटा के जस्ट सामने वाली बुजा क्या होती है लंब ठीक है एल और इनिस वाले क्या बोलते है परपेंटिकूलर इसको पी बोलते है इस साइड को तो सौट में मैंने क्या लिख दिया पी लिख दिया चलो अब सबसे पहले हमें क्या करना है हमें यहां पर फॉर्मूलर निकालना है साइन ठीटा का साइन ठीटा का फॉर्मूलर क्या होगा यह हमें निकालना है तो बच्चों आपको पहले देखिए इन सब के फर्मूले याद करनी के लिए, आपको ख्रिक याद करनी है, को उससी वाली इसको पहले वह भाद में लिखवाता हूँ, पहले आप ट्रिक को देखिए, अगर मिली समाध्यम वाले बच्ची है तो वो क्या याद करेंगे पंडित बदरी ठीक हो थोड़ा इसको में गैप में लिखता हूं ठीक है पंडित बदरी परसाद हर हर बोले ठीक है और सोना चांदी तोले मतब एस फॉर क्या है साइन ठीक है सी फॉर कॉस तोले टैन ऐसे भी तुमें इसको याद कर सकते हो ठीक है देखिए पहले वाला पहले वाला जो रेश्यू है ये वाला उपर की साइड से यानि पी अपॉन है ये होता साइन पंडित बदरी परसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले तो एस फॉर क्या है 10 तो पहले वाला जो रेश्यू है वो किसका है 10 वो साइन का क्या है साइन साइन ठीक है दूसरा वाला जो रेश्यू आएगा वो किसका आएगा कॉस ठीक है और तीसरा वाला जो रेश्यू आएगा वो क्या आएगा 10 ठीक है तो ले पंडित बदरी परसाद हर हर बोले सोना चानली c for cos तो ले 10 जिटा अब इसका उल्टा अब इसका रेशिभ्रोक्ल करना है आपको ठीक है अब आपको इसको लिखना है एच अपॉन पी पहले ऊपर एच आएगए नीचे पी आएगा तो इसका उल्टा यह वाला यह वाला यह वाला टैन का उल्टा कॉट तो बी अपॉन पी कॉट का फॉर्मूला और एच उपॉन भी इसको आपको उल्टा करना है पहले एच रखना है फिर बी रखना है कॉट के बाद सैक सैक का फॉर्मूला क्या हो जाएगा सैक ठीटा इसे और एच अपॉन भी और कॉससे갈 ठीटा एच अपॉन पी ठीक कॉससे ठीटा क्यों है चलो अैं तो अब जो इंग्लींटी वाले बच्चे याद करना है वलाटरस यह णिष्क आपको याद करना है थी आप से जो पहले वाला रेशियू है यह साइन कहीं रहेगा दूसरा वाला कोश करेगा तीसरा वाला उनुपात इसका रहेगा तैन का तो हिंदी वाले क्या बोलेंगे एल अपॉन के साइन ठीटा का फॉर्मूला है एपॉन के आधार बटेकर कॉस्ट ठीटा का फॉर्मूला है और एल अपॉन किसका फॉर्मूला है इनका उल्टा जश्ट ठीक है उल्टा एपॉन किसका फॉर्मूला है टैन के बाद क्या था किसका फ़र्मुला है कि आपन ने यानि आदार किसका का फ़र्मूला है जो दोनों मीडियम के student बच्चे हैं उनको इन दोनों ट्रिक को याद करना है हिंदी वालों को यह वाली ट्रिक याद करनी है और इंग्रीज वालों को यह वाली ट्रिक याद करनी है ठीक है तो अगर आपको यह दोनों ट्रिक्स याद है तो इस से आप आरम से फर्मूले निकाल सकती हूं ठीक है च हमसे सबसे पहले साइन ठीटा का फॉर्मूला आपको निकालना है तो मैंने क्या बतायता है अगर साइन क्या एंगल ले तो ठीटा के सामने वाला लंब यह आधार यह कर यह पर पर पेंडिकूलर यह बेस हाइपोटिनिस तो अब यहां पर ध्यान से देखिए आप पहले यह साइन का फॉर्मूला था इंगलिस वालों के लिए मैं यहां लिक रहा हूं पंडित बदरी परसाद हर हर बोले ठीक है देखिए साइन का फॉर्मूला था पी अपॉन एच और हिंदी वालों के लाल बटे कका यहनी एल अबॉन के एल अपॉर के लंब यह और के प口 अ कर बोल यह बोल देता हूं यहांंट उपकालके क्नीगिस को यह साइन को यह के लिकिंगे इट पी अपॉन हिंदी कूलर है और एच बोलते हाइपो टेनिस हाइपो टेनिस हाइपो टेनिस और कॉस्ट ठीटा हिंदी वाले यह वाला आधार में टेकन एपन के अब आधार क्या है ठीटा के लिए आधार क्या है एबी यानि आधार हम यहाँ पर क्या लखेंगे आधार आधार बटेक कर और इंग्लिस वाले क्या लखेंगे आधार को क्या बोलते हैं यह लोग पी अपॉन एच क्या बोलते हैं बी अपॉन एच बी फॉर बेस एच पूर ह और 10 ठीटा 10 के लिए हिंदी वाले क्या बोलेंगे लंब बट्टे आदार L अपॉन में A और देखिए अब L क्या होगा L वही लंब L फॉर क्या होता लंब और A फॉर आदार और इंग्लिस वाले क्या बोलेंगे 10 के फर्मले को P अपॉन B P अपॉन B P फॉर क्या होता पर्पेंडिकूलर पर्पेंडिकूलर और B फॉर बेस तो पर्पेंडिकूलर अपॉन बेस किसका फर्मूला है 10 ठीटा का उसके बाद कॉट ठीटा का फॉर्मूला क्या है कॉट अब देखिए कोट में आपको उठा करना है A upon L यानि आधार बटे लंब A for आधार और L for लंब यह जो फॉर्मूला है यह है तुमारा कोट उठागा और इंग्रीस वाले क्या बोलेंगे कोट को B upon P B upon P यानि B for base और P for perpendicular perpendicular परपेंडिकूलर चलो और सेक ठीटा है इन्दी वाले के अपॉन यह यानि सेक लिखावा के अपॉन यानि कन बटे आधार के फॉर कन एफॉर आधार चलो ठीक है देखिए इंग्रीस वाले क्या बोलेंगे सेक को एच अपॉन बी एच अपॉन बी एच फॉर हाइपो टेनिस और बी फॉर बेस चलो एक फॉर्मला हो रहे है को सक ठीटा हिंदी वाले क्या बोलेंगे के अपॉन यानि के फॉर कन एल फॉर लंब अब ज़र यहांपर दिहां से देखिए कन क्या है वह इंग्रीस वाले क्या बोलेंगे एच अपॉन फी को स्टेक खीट और क्या बोलेंगे एच अपॉन फी तो एच अपॉन में पी हैच फॉर हाईपो टेनिस और पीफर परपेंडिकूलर परपेंडिकूलर ठीक है चलो और ये 6 परकार के फर्मूले बचो जो 8.1 में exercise 8.1 में यूज होगी exercise 8.1 के हर एक फर्मूले यूज होने है इसलिए सभी बच्चे इनको ट्रिक से याद करना है आपको ट्रिक पहले इसको याद करनी है अगर हिंदी वालों ने ये वाले ट्रिक और इंग्लिस वालों ने ये वाले ट्रिक याद कर दी तो ये चापकर फिर कुछ नहीं है ठीक है तो इतना पहले आप नौट किजिएगा अगरे चलो अब देखिए बच्चों इतना आपने नौट कर दिया होगा आप एक आथ क्वेशन लेता हूं में जड़ा तो कि आपके एंसी आर्टी बुक से एक्जामपल लेते हैं एक्जामपल और सारे जो क्वेशन से ना उसमें क प्रशी वाले फर्मूरे ना खली यह यूज होने तो इसलिए आप इनको सही से नौट करें और याद करें ठीक है क्योंकि हरे क्वेशन में यह यूज होंगे भी तो इसको आप सही से याद करें की डियर से ठीक है चलो अब एक एक्जामपल लेते हैं तुम्हारे एंस्याटी बुक का ना एक्जामपल पहले में लिख लेता हूं क्योंकि जिन बच्चों के पास बुक नहीं है वह यहां से नौट कर ले ठीक है तो पहले में एक्जामपल को यहां लिख देता हूं पटापट देखिए आपकी एंस्याटी बुक का एक्जामपल फर्स्ट है कि यदि टैन ए इस टैन एज इकोल टू फोर बाई थ्री तो कौन एके कौन एके अन्या त्रिकोन मितिया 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 अनुपात अंजे तुरकोन मिट्रिय उनुपात ज्याद कीची अभर चलू अब देखें बच्षो घ्यान से इसमें आपको एक बात ध्यान देना है पहला तो हरे क्वेश्चन में आपको एंगल देके रखेगा जो त्रिकोंड मिति अनुपात पूचेगा वह एंगल एंगल ठीटा एना मतब एंगल देके रखेगा अगर एंगल नहीं देगा ऐसे जिस तरह इसने पूच लिया कि टैन यह वराबर चार बटे तीन तो कोण एक के अन्य त्रिकोंड मिति अनुपात ग्यांद कीजिए देखिए अगर एंगल नहीं भी देता है तो आपको वहां पर ठीटा मानना है कोई से भी एंगल मान लो और जोन से एंगल को ठीटा मानोंगे ना उसके सामने वाला क्या हो जाएगा लंब और उससे जुड़ीवी जो साइड हो जाएगी ना व सब्सकों पूरे मतब सिक्वेंस के सांथ ठीक है तो देखें पर आप ध्यान से सबसे पहले हिंदी वालो निवाली बच्चे वह यहां पर हल लिखना और चाहिए तो आप यहां पर स्यूशन में लिख सकते हैं एक यह बात है ठीकिए चलो है उसके बात दिया है ठीक है माद दिया है हमें दिया है कि टैने एक तिर्कोन मिती अनुपात की वैल्यू दे रही है टैने की चार अबटे तीन और हम से पूछता है कि कोण एक के अन्य सभी तिर्कोन मिती अनुपात ग्यांत करूं ठीक है देखें पहले यहां पर कोण एक के अन्य सभी का मत्रब किया है कि जो शह परकार के तिलिकोन मितिए उन्हुपाक हमने पड़ी थे उन मैसे एक हमें दे रखा 10 बागी कि कि जो 5 है ना बागी के दिखिए जो शह परकार के साइन कॉश्ट टैन कॉट सेक को सेक चपर गест इस यह इसंद है इन मैसे ईक बताने हैं कि क्या आएगी ठीक है तो क्वेश्चन आप समझगी होंगी तो अब यहां पर ध्यान से देखिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है आपको यहां पर सबसे पहले एक समकौन त्रिभूज राइट एंगल ट्राइंगल को ड्रो करना बना देना है ठीक है अब देखिए ज्यान से एंगल एदिया है ना इसने आपर तो एंगल एक को आपको यहां पर रखना पड़ेगा तो उसके साथ वाला आधार हो जाएगा बेस हो जाएगा और उसके जश्ट सामने वाले फ्रंट वाला प्रपेंडिकूलर या लंब ठीक है ए इसको बी मान लो इसको सी मान लो ठीक है अब देखिए अब आपको क्या करना है सिंस हम जानती है टैन ए बराबर टैन ए का फॉर्मूलर क्या था कर ट्रिक याद नहीं आ रही है तो लाल बटे कका हिंदी वाले क्या बोलेंगे लाल बटे कका ठीक है टैन का फॉर् तो मैं तो विशिसकर हिंदी माजम के लिए बना रहा हूं तो मैं यहां